और हम लोग यहाँ पे आज आए हुए थे तुर्की शॉप, और तुर्की शॉप में ना आपको इंडियन वेजिटेबल बहुत सारा मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देख लो ये क्या है, ये भिंडी मिला है। और आज का भिंडी ना एकदम ताज़ा ताज़ा एकदम फ्रेश लग रहा था। लेकिन एक है, जैसे आपको वहाँ पे इंडियन शॉप में फाइव सिक्स सेवन का केजी देता है, यहाँ पे आपको कभी नाइन का केजी रहेगा, कभी टेन का केजी रहता है। यहाँ बहुत कॉस्टली देता है, लेकिन हाँ भिंडी मिल जाएगा आपको। तो अगर आपके घर के आसपास टर्की शॉप है तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ना बहुत तरह का ना फ्रूट, वेजिटेबल सब कुछ मिलेगा। और हम स्पेशली यहाँ पे आते हैं कोरिएंडर के लिए। यहाँ पे हमको ना सबसे पहले तो ये बताइए कौन सा फ्लावर है या फूल है या कौन सा फ्रूट है, इसको क्या बोलते हैं पता नहीं, मेरे को तो नहीं आइडिया था। झाजी को, मेरे को जब नहीं आया आइडिया था, झाजी को क्या होगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ना कोरिएंडर लेने के लिए आते हैं। यहाँ का कोरिएंडर बहुत ज़्यादा फ्रेश रहता है और प्राइस भी ठीक रहता है। इंडियन शॉप में क्या है ना, प्राइस ठीक है, लेकिन एकदम पतला जो होता है ना, मुट्ठा जो बोलते हैं, वो बहुत छोटा हो जाता है, मतलब कम रहता है क्वांटिटी। इसमें क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रहता है। ओफ्ट देखिए लिखा हुआ है, ओफ्ट मतलब आपका फल फ्रूट और मुझे मतलब सब्जी। तो यहाँ पे आ जाते हैं। और ब्रिंजल, यहाँ का बैगन बाबा बहुत अच्छा रहता है, छोटा वाला भी और वो बड़ा वाला भी। तो यहाँ पे अगर तुर्की शॉप में ना हमको ये ना इंडिया जैसा फीलिंग लगता है, यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा, मतलब अच्छा लगता है यहाँ पे। तो हम जब भी कभी आते हैं ना, तो जैसे घर का सामान है, साबुन स्पेशली ना, जैसे हम लोग साबुन बोलते हैं ना, तो यहाँ पे साबुन ही लिखा रहता है, तो अच्छा लगता है। बहुत सारा सामान ना, जैसे पूजा वूजा रूम में जो मैट बिछाते हैं पूजा करने के लिए, वो सब, किसी को कुछ गिफ्ट देना है वो सब, डिफरेंट टाइप का यहाँ पे छोले, ये देखिए यहीं से हम छोले ले जाते हैं, बड़ा वाला पैक पाँच के जी का छोले ले जाते हैं। अभी ऑफर में है ग्यारह यूरो में दे रहा है, ऐसे सेवेंटीन यूरो में। और दिस साइड पूरा साबुन वगैरह है जो हम ले जाते हैं हमेशा यहाँ से। तो बहुत लोगों का रहता है कि ये छोले जो पाँच के जी लाते हो कहाँ से लाते हो, तो हम यहीं टर्की शॉप से लेके आते हैं। और हमको ना अच्छा लगता है यहाँ पे आके ना पूरा शॉपिंग करना, और इसी मतलब सब कुछ सब यहाँ का दही अच्छा होता है। टर्की दही आप अगर यूज नहीं किए हैं तो कभी यूज करके देखिए, इतना टेस्टी होता है ना उसका, मतलब खाने में। और यहाँ पे राइस, राइस बहुत तरह के राइस आपको मिलेंगे। जो इंडियन राइस होते हैं ना, वो बासमती राइस, ये दाल मसूर दाल मिलेगा, तो छोले मिलेगा, तो बहुत सारा। हाँ, राजमा भी यहाँ पे बहुत तरह का मिलता है। और यहाँ पे हम चावल ले जाते हैं, यहाँ पे एटीन यूरो के आसपास चावल देता है, तो यहाँ से हम चावल ले जाते हैं कभी-कभी। अच्छा रहता है बासमती डेली यूज के लिए ना, बहुत अच्छा चावल यहाँ पे मिल जाता है। तो हमको ना अच्छा लगता है, इंडिया जैसा फील आता है। तो चलिए ये था अपडेट, टर्की शॉप है तो आप भी कर।